परिशानी का सामना करना पड़ रहा है पिछले दो महिने से मैं लगातार अपने छेतर का दौरा मैं कर रही हूं और दौरा करने के दौरान मैंने ये दिखाए कि MCD वाले करमचारी जितने भी हैं वो अपनी डूटी बहुत अच्छे तरीके से निभा रहे हैं लेकिन जहां जो गंदा पानी है यदि वो बहता हुआ बड़े नाले की तरफ जाता है तो वहां रुकावटे पैदा होती है इत सही है जनता बिल्कुल परेशान है क्योंकि उन्हें सरफ एक ही नजर आते हैं यदि या तो निगम पाशद कि उन्हीं वही काम करेंगे उनको यह जानकारी नहीं है कि कौन सा नाला PWD का है कौन सा फ्लट का है और कौन सा ही MCD केंडर आता है उन्हें तो सरफ सफाई से मतलब हैं और सफाई हम लोग पूरे अच्छे तरीके से कर रहे हैं पर शिकायते जहां किया हैं उस सरकार उस चीज़ पर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं आप लोगोंने मेर मैडम का भी दौरा करा है लेकिन फिर भी ठाप के पीन पर बिल्कुल तेरा तारी को हमारे यहां पे मेर सा गुदासीन है जनता से सरफ इतना निवेदन कर सकते हूं कि सरकार की खीचा तानी को वो थोड़ा सीरियस लें और यह समझने की कोशिश करें काम किसका है यह नहीं कि जो सामने है उसी को बोला जाए ठोड़ा समझदारी से काम लें और हम सब की हेल्प करें अपने साहियों क करें कि कुड़े को इधर दर ना फैके नालियों में ना डालें कुड़े को हमेशा कुड़े दान में डालें बाकि की डस्ट बीन में डालें इतना मेरा आम जनता से आग रहे है